आज हम लोग दसमी कक्षा के तीसरे चेप्टर जिसके सिर्सक का नाम है भारत से हम क्या सीखें जो एक परकार का भासन है और यह चेप्टर मैक्स मूलर के द्वारा लिखा गया है तो आज हम लोग इसी चेप्टर के बारे में बिस्तार से जानेंगे बिस्तार से पढ़ेंगे और इस चेप्टर से समझी जितने सारे भी subjective questions है जो की आपके book में दिये गए है उन सभी questions को हम लोग बारी-बारी से देखेंगे तो चलिए उन सभी questions का उत्तर हम आपको बारी-बारी से बतलाते हैं तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजे और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो नीचे रेड कलर के बटन को दबा करके चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लिजे और साथ में बेल आइकन जरूर दबाईएगा जिस्दे की आगे के सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे तो सबसे पहले हम चिप्टर के बारे में देख लेंगे और लेखक के जो पर्चे है उसके बारे में पढ़ेंगे तो सबसे पहले हम चिप्टर देखेंगे कि सिर्सक का नाम है भारत से हम क्या सीखें जो एक परकार का भासन है इसे आप याद रखिएगा कि भारत से हम क्या सीखें एक परकार का भासन है जिस परकार से हम आपको पहले चिप्टर में बताये थे कि स्रम विवाजन और जाती प एक परकार का भासन है जो की मैक्समूलर के द्वारा लिखा गया है तो सबसे पहले हम कुछ मैक्समूलर के बारे में जान लेंगे इनका जन्म कब हुआ था इनकी मिर्तिव कब हुई इनकी परमुख रचना कौन कौन सी है तो सभी कुछ हम मैक्समूलर के बारे में थोड़ा 23 इस्वी को जर्मानी के टेसाउ नगर में हुआ था और अगर इनकी मौत की बात करें तो इनका मौत 1900 इस्वी में हो गया था अब हम लोग देखेंगे कि स्वामी विवेका नंद ने मैक्समूलर को बेदान्तियों का भी बेदान्ति कहा है आपके एक्जाम में हैं पूछ सकता है कि स्वामी विवेका नंद ने मैक्समूलर को कौन सी उपाधि दी थी तो आपको बताना है बेदान्तियों का भी बेदान्ति अगर इनकी परमुख रचना की बात किया जाए मगा कहने का मतलब कि मैक्स मुलर की पर मुख रचना तो हीप पदेस है जिसका यह जर्मन भासा में अनुबात किये हैं कौन तो मैक्स मुलर अब हम लोग सबसे पहले देखेंगे कोश्टन्स को देखने से पहले भारत से हम क्या सीखें कहानी का सारान्स क्योंकि आपको यह जो सरांस है जो कि हर एक चिप्टर का किसी भी चिप्टर का सरांस आपको एकजाम में पूछ सकता है जो कि सीधे 10 नमर का पूछा जाता है तो आपको सबसे फहले कोई भी कहानी का question answer पढ़ने से पहले आपको उस कहानी का सरांस पढ़ना बहुत ज़्यादा जरूरी है तो सबसे पहले आप इसका सरांस देखिए क्योंकि यह एकजाम में 10 नमर का पूछा जाता है तो आप इसको भीवियाई कोश्चन भी समझिएगा क्योंकि यह बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो भारत से हम क्या सीखे पहले हम लोग इस कहानी का सरांस देखेंगे तो भारत से हम क्या सीखे सिर्शक कहानी उस भासन का आनुबाद है जिसमें मैक्समूलर यह वताना चाहते है कि बिश्व का अगर कोई भी देश ने सभ्यता संस्कृती रहन सहन रीती रिवाज सीखा है तो वह देश है भारत मतलब भारत ही एक मात्र ऐसा देश है जहां सभ्यता संस्कृती रीती रिवाज बहुत अच्छी तरहते है हमारा भारत देश धन धान से प्राकिर्तिक सुन्दर्ता से हरा भरा है लेखक के हर द्रिष्टी कौन से भारत एक परिफूर्न देश है मतलब इस भासन में जो मैक्समूलर है वह भारत देश के बारे में बतलाना चाह रहे हैं लेखा के अनुसार अगर धर्ती पर कहीं स्वर्ग दिखलाई पड़ता है तो वह भारत देशी है मतलब लेखा के यहां कहते हैं कि भारत एक ऐसा देश है जहां धर्ती पर ही स्वर्ग दिखलाई पड़ता है इन्हें गावों का नजारा मनमुहक लगता है मतलब आप सभी लोग जानते होंगे कि भारत एक गाओं का देश है और यहाँ जो गाओं का नजारा होता है वह बहुत ही मनमुहत लगता है सच्चा दर्सन और आत्मा का निवास गाओं में होता है आपके एकजाम में पूछ सकता है कि आत्मा का निवास कहा होता है तो आपको इसका जवाब देना है कि आत्मा का निवास गाउं में होता है ना कि सहरों में यह तो यहाँ पर लेखा कहते हैं कि सच्चा दर्सन और आत्मा का निवास गाउं में होता है ना कि सहरों में क्योंकि सहर बहुत ज़्यादा प्रदूसित होते हैं आप लोग जो भी स्टुडेंट सहर में रहते होंगे वे अच्छी तरह से जानते होंगे कि सहर कितना प्रदूसित होता है एक यहां तक कि कोई-कोई सहर तो ऐसा है जहां सांस लेना भी मुश्किल हो जाता है इस देश में जितनी विभिनताएं पाई जाती है सायद ही किसी द एक ऐसा देश है जहां हर एक संपरदाय के लोग रहते हैं हर एक जाती धर्म के लोग रहते हैं हर एक भासा बोलने वाले लोग रहते हैं और हर एक सभ्यता संस्कृति वाले लोग रहते हैं हिमाले से कन्या कुमारी की यात्रा अती सुन्दर है मतलब भारत में हिमाले से कन् अती सुन्दर बतलाएं हैं बिस्व की सबसे प्राचीन भासा संस्क्रीट को माना जाता है बिस्व की जो सबसे प्राचीन भासा होता है वह संस्क्रीट भासा को ही माना जाता है जिसे भासाओं की जन्नी भी कहा जाता है अप्जेक्टिव कोश्चन में आपका पूछ सकता है क भासाओं की जरनी कौन सी भासा को कहा जाता है तो इसका जवाब आपको देना है संस्क्रीत भासा को भासाओं की जरनी कहा जाता है जो हमें अतीत से लेकर सुदुर भविस्ट तक जोड़ने का कार्ज करती है हमारा भारत एक ऐसा देश है जो दुस्वनों को भी गले लगाता है मैक्समूलर ने भारत एक परियोक्षाला के रूप में देखे हैं जिसमें सिखने सिखाने की प्योगता पाई जाती है मतलब भारत एक ऐसा देस है जहाँ एक दुसरे को लोग सिखाते हैं इसके अलावा किसी भी देश में इस परकार की कोई भी चीज नहीं पाई जाती है तो यहीं आपका जो चिप्टर था भारत से हम क्या सीखे इसका एक सारांस था तो इसी कहानी को विस्तार से आपके बुक में पढ़ना है और उस कहानी का सारांस हम आपको यहां बताए जो कि आपके एक्जाम में 10 नंबर का पूछा जाता है तो आप इसे बहुत ही ध्यान से समझ लिजेगा अगर एक बार में नस समझ आए तो आप वीडियो को दुबारा भी देखिएगा तो चलिए इसके आगे हम बढ़ते हैं आपके बुक वाले कोश्चन पर अब हम आपके सबसे पहले नंबर कोश्चन को देखेंगे तो सबसे पहला नंबर कोश्चन कहता है कि भारत को पहचान सकने वाली दृष्टी क्या वसकता किसके लिए वंचनिये है और क्यों है तो भारत को पहचान सकने वाली दृष्टी क्या वसकता एरोपियन लोगों के लिए वंचनि है क्योंकि भारत एसी अनेक समस्याओं से भरपूर है जिनका समधान होने पर यूरोपियन लोगों की अनेक समस्याओं का निदान संभव है कहने का मतलब हुआ कि भारत के पास अनेक प्रकार की समस्या है अगर उस समस्या का समधान हो जाए अगर उस समस्या का निदान हो तो चलिए अब हम लोग देखेंगे दूसरा नंबर कोश्चन तो दूसरा नंबर कोश्चन कहता है कि लेखक ने किन बिसेश छेत्रों में अभिरूची रखने वालों के लिए भारत का प्रत्यक्ष ग्यान अवस्यक बताया है तो इसका जवाब होगा कि लेखक ने बताया है कि जिन्हें भूब ग्यान में बनस्पती जगत में जीवों के अध्यन में पुरा तत्व के ग्यान में एवं नीती सास्त्र जैसे बिसेश अभिरूची है उन्हें भारत का प्रत्यक्ष ग्यान अवस्यक है हम आपको जितने सारे भी यह कोश्चन बतला रहे हैं यह सभी कोश्चन एकजाम में दो नमबर से पूछे जाते हैं इसलिए इसका जवाब भी आपको कुछ सौट में ही देना है अगर हमें लगेगा कि इसका जवाब थोड़ा लॉंग होगा तो हम आपको उसका लंबा अंसर भी लिखाएंगे लेकिन यह सभी कोश्चन दो नमबर के पूछे जाते हैं इसलिए इनमें पचास बट से अधीक आपको नहीं लिखना रहता है तो चलिए फिर से हम लोग दूसरे कोश्चन को देखेंगे कि लेखक ने बताया है कि जिन्हें भूब ज्यान में बनस्पती जगत में जीवों के अध्यन में पूरा तत्व के ज्यान में एवं नीती सास्तर जैसे बिसयों में बिसेस अभिरूची है उन्हें भारत का प्रत त्यक्ष ग्यान अवश्यक है अब हम लोग देखेंगे तीसरा नंबर कोश्चन कि लेखक की दृष्टी में सच्चे भारत के दर्शन कहां हो सकते हैं और क्यों लेखक की दृष्टी में मतलब मैक्समूलर की दृष्टी में सच्चे भारत के दर्शन कहां हो सकते हैं और क् पतलब भारत के गाउं में आपको सच्चे भारत की दर्सन होगी क्योंकि भारत के गाउं में सभिता संस्क्रिती कूट कूट कर भरी रहती है भारतिय ग्राम संस्क्रिती में सच्चा भारत नहित है क्योंकि सच्चाई प्रेम करुणा सहयोग की भावना ग्रामनों में कूट भरा होता है अगर आप सहर में जाते हैं तो वहां कोई भी लोग एक दुसरे की मदद नहीं करते हैं जबकि गाउं में सभी लोग एक दुसरे की मदद करते हैं समाज में रहते हैं और गाउं में प्रेम करुना शहयो की भावना लोगों में कूट-कूट कर भरा रहता है इसलि भारत की ग्राम पंचायतों को किस अर्थ में और किन के लिए लेखक ने महत्वपूर्ण बतलाया है अस्पस्ट करें। भारत की ग्राम पंचायतों के बहुत बड़ा चेत्र भारत की ग्राम पंचायतों के निर्मान और विकास से संबंध प्राचीन यूगीन कानून को पुरातन रूपों के बिसे में हुए अनुसंसा की महत्ता को समझने की छमता प्रदान होती है। कहने का मतलब हुआ कि वैसे लोग जिनको अत्यांत सरल राजनेतिक एकायों के निर्मान में और विकास के संबंध में प्राचीन यूगीन कानून के पुरातन रूपों के बिसे में जो अनुसंधान की महानता को समझने की छमता प्रदान करती है। उनके लिए भारत की ग्राम पंचायतों को लेखक ने महत्वपूर्ण बतलाया है। और यह हवाला लेखक ने क्यों दिया है। ठीक है लेखक ने वारेन हेस्टिंग से समंधित किस दुर्भागपूर्ण घटना का हवाला दिया है और क्यों। तो इसका जवाब होगा। 172 दारिस नामक सोने के सिक्के जो पहले सोने के सिक्के राजाओं महराजाओं के काल में चला करते थे। उस समय के हवाथ है कि वारेन हेस्टिंग्स दौरा 172 दारिस नामक सोने के सिक्के इस्ट इंडिया कमपनी के निदेशक मंडल की सेवा में भेजे जाने पर। मतलब बारेन हेस्टिंग इस्ट इंडिया कमपनी को 172 दारिस नामक सोना दिया था और इस्ट इंडिया कमपनी के मालिक दौरा उसका महत्व नहीं समझा गया और उन सभी सिक्कों को गला दिया गया यहाँ पर लिखा हुआ है कि उन मुद्राओं को गला देना ही दुर्भाग्यपूर्ण घटना कहा है मतलब बारेन हेस्टिंग दौरा जब इस्ट इंडिया कमपनी के मालिक को 172 दारिस सोने के सिक्के भेजे गये तो East India Company के मालिक द्वारा उस सोने के सिक्के को गला दिया गया क्योंकि वह एक धरोहर था अनवेशन का बिसे था जिसे East India Company नहीं चाहता था कि हम किसी धरोहर को अपने पास सुरक्षित रखें तो पाच्वा नमबर कोश्चन आपका यहीं कहता था अब हम लोग देखेंगे छठे नमबर कोश्चन की तरह तो छठा नमबर कोश्चन कहता है कि भारत के साथ एरोब के ब्यापारिक समंद के प्राचीन परमान लेखक ने क्या दिखाए हैं मतलब एउरोप के साथ जो ब्यापरिक समंद था भारत का इसके क्या परमान दिखाएं हैं लेखक ने तो इसका जवाद होगा कि लेखक के अनुसार सोलो मन के समय में ही लेखक के नुसार मतलब मैक्समूलर के नुसार सोलोमन के ही समय में सिरिया और फिलिस्तीन के मध्ध आवा गमन के साधन सुलब हो चुके थे ठीक है सिरिया और फिलिस्तीन के मध्ध आवा गमन के साधन सुलब हो चुके थे मतलब शिरिया के लोग फिलिस्टीन में आया करते थे और फिलिस्टीन के लोग भी शिरिया जाते थे मतलब दोनों के बीच आवा गमन शुरू हो गया था साथ ही इन देशों के ब्यापारिक अधियन के आधार पर प्रमानित होता है कि हाथी दाथ, वंदर, मुर और चंदन आदी जिन बस्तों के ओफिर से निर्याथ की बात बाइबल में कही गई है वे बस्तों के भारत के सिवा किसी अन देसे से नहीं लाया जा सकता था मतलब जह बात बाइवल में कही गई है कि हाथी के दाथ हो गया, बंदर हो गया, मूर हो गया और चंदनादी बस्तु जो है और फिर से निर्यात की बात बाइवल में कही गई है मतलब इन सभी बस्तुओं का निर्यात और फिर से होता था ये बस्तुएं भारत के सिवा किसी अन्य देश से नहीं लाई जा सकती थी तो इसी बात को यहाँ पर लिखा कहते हैं कि भारत के साथ इरोप के ब्यापारिक जो सम्मंध था इसी चीज के बारे में यहाँ पर लिखा बतलाए हैं अब हम लोग अगले वीडियो में सात्मा नंबर कोश्चन को देखेंगे तो चलिए सात्मा नंबर कोश्चन के बाद से हम आपको अगले वीडियो में बताएंगे